आज हम लोग पात करने वाले हैं उत्राखंड के गौर्मेंट मेडिकल कॉलेज के 15% seat यानि आल इंडिया के seats के बारे में और आज हम लोग cut-off rank की analysis करने वाले हैं और इंडिया कट ओफ रांग की साथ ही साथ 2023 में फीस स्ट्रक्चर के आ रहा उत्राखंड का ये भी हम लोग डिसकस करेंगा और होप फुली आगे भी यही रहेगा अगर मेरी वीडियो अपको लगे तो जरूर लाइक कर दीजेगा शेर किजेगा शब्सक्राइब कर दीजेगा साथ जाथ नोडिफिकेशन का बटन जरू दबा लेजेगा प्लिस सब्सक्राइब कर दीजेगा और इस चैनल से जुड़िए आगे आने वाली वीडियो आपके लिए बहुत हिल्फुल रहने वाली तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं जिसका सीट रहेगा उसी का में में चैन करूंगी राउंड फोर के लिए बाकी राउंड तरी तक सभी कॉलेज में सीट मिल जाता है तो एम्स रिशी केश की बारे में आप जानते हैं कि ये टॉफ फिफ्टी कॉलेज में आता है तो राउंड टू में जनरल का कट ओफ थोड़ा ही सा इंक्रीज हुआ जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि एम्स रिशी केश टॉफ फिफ्टी कॉलेज में आता है इसी वजह से यहां पर कट ओफ भी बहुत जादा हाई जाता है सही है और दूसरी बात यह भी में बता दू कि राउंड वन राउंड टू में ही जाद तर सीट्स भर जाती है जो थोड़ा बहुत जाती है और फिर वो राउंड थी तक जाती है इस बार ऐसा इसलिए हुए क्योंकि एप्ग्रिडेशन भी था राउंड टू में इस वजह से राउंड तरी तक भी गया अधर्वाइस पहले तो यह round 2 तक ही खतम हो जाता था चलिए आगे cutoff की analysis करते हैं लोग OBC का 1627 था और second round 1630 सिफ तीन ही बड़ा है EWS में कोई change नहीं आया था SC में भी कोई change नहीं आया और ST में उससे कमी रांग पे अप्ग्रडेशन हुआ 16745 अब राउंड 3 भी देख लेते हैं राउंड 3 में थोड़ा सा और cutoff हाई हुआ है इस बार 931 पे selection हुआ है OBC में 1293 यानि इससे और कम पे selection हुआ अप्ग्रडेशन बेसिकली कह सकते हैं EWS में कोई change नहीं आया SC में change आया है लेकिन SC में change वैसा नहीं आया कि increase कर गया है यहां पे 9,219 पे अप्ग्रडेशन हुआ होगा और ST का कोई change नहीं आया है अब क्यूंकि नए बच्चे यहां पे include होंगे तो इस वज़े से मैं यहां पेंशन कर दिया इम्स का वैसे तो सबको पता होता है कि एम्स की फीज सबसे ज़्यादा कम होती है लेकिन फिर भी आप देख लीजे एम्स का जो एड्मिशन फीज होता है 1628 मैं यह भी बता दू कि इतने भी एम्स हैं all over इंडिया सब का फीज सेम टू सेम होता है फर कि एर वी इन फीजस Four azund 228 यह और जो मिस होता है वो एक्स्ट्र होता है वो इसमे इंड्लूड नहीं होता है और आप अब next बात करते हैं जितने गमर्मेंट मेडिकल कॉलेज थे एम्स तो रॉट नमस है लेकिस अब सारे बात करेंगे वह गमन्ट मेडिकल कालेज Emperor मेडिकल कॉलेज देहरादून की बात करते हैं तो यहां पर थर्ड राउंड तक ही सीट मिली है इसी वजह से यहां पर तीन राउंड का है तो सबसे पहले फर्स्ट राउंड का देख लीजेए जनरल का 5,368 अगर हम लोग राउंड टू में देखें तो इंक्रीज किया है छा काफी इंक्रीज किया 74,889 गे जबके एसी का राउंड वन में 53,734 ही था इस्ट का भी इंक्रीज किया है 1,3,011 तक इंक्रीज किया है अब राउंड 3 भी देख लीजे तो राउंड 3 में यह इंक्रीज थोड़ा सा और कर गया 8,920 पर सेलेक्शन हुआ ओबीसी का 12,039 यह इंक्रीज किया है 12,483 और स्ट का यह भी इंक्रीज किया है 75,644 और स्ट का यह भी इंक्रीज कर गया है 1,012,166 और यहीं पर राउंड 3 में जो लास्ट अफ रांग है यही आपका कट अफ रांग हो जाता है 2023 का गौर्मेंट दून मेडिकल कॉलेज देहरा दून के लिए अब लग नेक्स्ट कॉलेज गौर्मेंट मेडिकल कॉलेज हल्दवानी की बात करते हैं तो यहां पर रांड वन का कट अफ देख लिए यह है और रांड टू का कट अफ से अगर कंपेर करें तो जेनरल का 6,655 रांड वन में था जबके रांड टू में 9,570 रहा ओबीसी का 627,19 था और रांड टू में 75,880 हो गया एस्टी का 1,2756 रांड वन में रहा और रांड टू में 11,196 हो गया अब रांड टी से अगर हम लोग कंपेर करें रांड टू को तो देख लिजे क्यूंकि अपगरेशन भी था ठीक है इस बार बहुत जादा ऑप्शिन्स खुले हु ठीक है और इस बार का कट ओफ इस ट्रे रांड में जाने के बाद बिल्कुल चेंज हो गया अगर हम लोग देखें तो यहां पे भी इंक्रीज क्या है अलदवानी में भी जेनरल का 10,864 ओबीसी का 11,601 था रांड टू में जबकि 13,522 रांड टू में हो गया इडब्लूस म गवर्में डून मेडिकल कॉलेज देहरा दून या फिर गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज हलदवानी इन दोनों का फीस स्ट्रक्चर में आपको बता देतीऊं तो यहां पर अक्शली उत्राखण में दो चीज़ें 2 खीज़े एक बॉंड इड़ क्या होता है अगर आपको बॉ अब भीस बॉंड होता है या फिर डिसकंटिन्वेशन बॉंड होता है इसलिए होता है कि आप माल लेजे कि आपके पास ऑप्षिन नहीं है आप छोड़ने का उस सीट को और आपने वो छोड़ना चाहते हैं और अगर आप छोड़ देंगे ऑप्षिन नहीं होने के बाऊजो तो आपको एक अमाउंड भरना पड़ेगा यहां पर उत्रा खड में बहुत अच्छी चीज है कि दो तरह की फीस होती है एक बॉंड़ड फीस होती है नॉन बॉंडड फीस होती है नॉन बॉंडड मतलब अगर आप बिना बॉंड के अडमिशन लेना चाहते है तो आपको स्पोर्स फीस लगता है स्पोर्स फीस लगता है 5,000 वन टाइम के लिए डिवलप्मेंट फीस 5,000 पर यर लगेगा और कॉशन मनी वह एक बर लगता है 3,000 रुपीज नॉन बॉंड ट्यूशन फीस की बात करें तो यहां पर ट्यूशन फीस हो जाता है पूरा मिला के फर्स् ट्रूशन फीस लगता है जैसे के अडमिशन फीस थे वह नहीं लगेगा स्पोर्स फीस नहीं लगेगा और कॉशन मनी यह भी वन टाइम है यह नहीं लगे बागी सारे जो पर येर फीस है वह आपको देने पड़ेंगे ठीक है तो पर येर सेकेंड यर ओंवर्ड से जादा बढ़ जाता है अब लग नेक्स कॉलेज की तरफ चलते हैं सोबन सिंग जीना मेडिकल कॉलेज अलमोरा यहां पर सारे राउंड में सीट अलॉट हुआ है तो एक एक करके आप देख लीजे राउंड वन का यह कट आफ रैंक है अगर राउंड तू से कंपेर करते हैं तो देखते हैं कि जेंरल का इंक्रीज हुआ है पहले 3,000 था 13,872 हो गया OBC the 12,000 था 15,268 हो गया EWS का 14,522 था राउंड वन में जबके राउंड टू मे 16,581 हो गया EEC का 74,000 था जबके राउंड टू में 83,917 हो गया 15,827 General का है OBC का 17,330 ये भी इंक्रीस किया है EWS का 19,220 ये भी इंक्रीस किया है SC का 94,148 ये भी इंक्रीस किया है ST का ये सेम रह गया है अब हम लोग स्ट्रेय राउंड की बात करते हैं तो स्ट्रेय राउंड में काफी जादा चेंज आया है मैंने जैसा कि बताया कि stay round में cut off rank पहले rounds की मुकाबले में काफी लो चला गया जैसे कि general में 15,000 round 3 में और stay round में 22,864 तक गया है OBC में 23,223 EWS में 23,057 SC में 123,268 और ST में कोई चेंज नहीं आए लेकिन आप देख रहे हैं जेनरल से SC तक कितना काफी चेंज आया है लेकिन आप एक चीज़ याद रखेगा कि अगर यह seat अगर बचा रहेगा ना इस ट्रे राउंड में तभी यह possible है अगर seat नहीं बचेगा इस ट्रे राउंड में तो यह possible नहीं हो सकता है आई बत समझ में तो इस साल काफी जादा मतलब क्यूंकि इस बार न्यू था लौ था न्यू तो इस वज़े से मुझे लगता है कि काफी जादा फर्क पड़ा है अधर्वाइज हो सकता है नेक्स टीयर से इतना कट ओफ जादा लो ना जाए अधर राउंड के मुकाबले लेकिन इस साल काफी चेंज आया है जैसा कि आप देखी सकते हैं राउंड वन राउंड टू राउंड थ्री में बिल्कुल थोड़ा थोड़ा चेंज हुआ है लेकिन इस ट्रे राउंड में जाके बिल्कुल अचानक से बढ़ गया है तो यह चीज आप देख सकते हैं अब हम लोग चलिए बात करते हैं नेक्स कॉलेज की वीर चंदर सिंह गरवाल गौर्मेंट मेडिकल और रिसर्च इंस्टूट गरवाल और यहां पर राउंड वन का कट आफ देखिए तो यह है राउंड टू से कर हम लोग कॉंपेर करें तो यहां पर 11,182 था राउंड व यहां पर श्कार से कंपयर करिते हैं स्ते रंग में आज चाहए सेट आटमेंट में बात को सुपने इस पाव में नहीं है ho सब्सक्राइब कर दो भीराए हम नहीं है ?शने यहां विस कस छोग तोच में रहते है ?शने फिर्फ़न इन हरुछ नाज है ?शनेर सोदित नहीं में Loris सब्सक्राइब कोई चेंज नहीं आया तो यह डिपेंड करता है कि कि इतनी सीट बची हुई है अगर सीट बची हुई रह जाएगी स्ट्रे विकेंसी राउंड तक तब तो आपको कॉलेज मिल सकता है तो अगर शीट नहीं बची गॉबंट मेडिकल कॉलेज में तब पोने का फीश स्ट्रक्चर देख लेते हैं अब यहा पर एक चीज है जैसे कि गॉवर्मंट दूर मेडिकल कॉलेज और और मेडिकल कॉलेज हळज था था थैक है सिंव नउन बंड फीश फीज थी तो वहां पर option नहीं थे लेकिन इन दो कॉलेज में आपके पास option है या फि पास बहुत जादा पैसे नहीं है पे करने के लिए तो आप यह option चूज कर सकते हैं बस आपको कुछ दिन के लिए आपको रूरल एरिया में डिनी होगी अगर आपको यह जाना है कि कितने साल की सर्विस देनी होगी कितना पैसा लगे कितना पैसा लगे का अगर हम bond agreement तोडते ह है तो वह सारी चीज़े आपको bond वाले वीडियो में आपको मिल जाएगी ठीक है तो यहां पे देख लीज़े फीस क्या है फीस यहां पे अगें सारी फीस जो है वो सेम है जो अधर फीस जैसे के अडमिशन फीस 500 है ऑस्टल फीस 6,000 पर एर है स्पोर्ट फीस 5,000 है डेवलप्मेंट फीस 5,000 पर एर है और कॉशन में 10,000 है लेकिन अगर आप bond के साथ भरते हैं तो आपको त्यूशन फीस से 50,000 पर एर देना होता है यानि हर साल 50,000 पर टूशन फीस आपको देना होगा यानि तोटल 76,500 रुपीस फर्स्ट यार में दे बाकि जो वन टाइम फीस है उसको हटा करके जितनी फीस पर एर है वो आपको हर साल देना ही देना है ठीक है तो फर्क तो काफी है यहां पर तीन कुरा फर्क हो जाता है यहां पर 50,000 है यहां पर 1,45,000 है तो फर्क तो काफी जादा है तो आप चूस कर सकते हैं आपकी मर्ज जुन को कुछ भी मालूम नहीं है कि हाँ यहाँ यहाँ पिकना फीस लगता है कितना कट आफ गया उसके लिए तो काफी जादा है अगर फुल लगी यह वीडियो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा इस रिक्वेस्ट और मेरे चानल को सब्सक्राइब किजेगा क क्योंकि ऐसी वीडियो जाती रहेंगी तो मेरे साथ बने रहीएगा मिलते है नेक्स वीडियो में थैंक्स वोचिंग में वीडियो बाई बाई अलहाफीज एंटे किया